तो एक बार फिर से रुख करेंगे Monsoon session के दूसरे दिन की कार्रवाई का। तो विधानसभा में कानून व्यवस्था के मसले पर हंगामा हुआ है। वेल में आए BJP, BSP और कांग्रेस के सदस्य सदन में हंगामे के साथ बैनर और पोस्टर भी लहराए हैं। तो जहां मार्शल्स ने BSP के विधायकों को सदन से बाहर निकाला, वहीं नारे लगाते BSP और BJP के यहां पर कांग्रेस के विधायक खुद ही सदन से बाहर आ गए हैं और सदन की कार्रवाई से निकाले गए BSP विधायक ने यहां पर लगातार प्रदर्शन जारी रखा है। महिला सुरक्षा और बुलंदशहर गैंगरेप का मुद्दा उठा रहे थे BSP विधायक, जिन्हें मार्शल ने सदन से बाहर किया। तो वहीं यहां पर BJP ने सदन से वॉकआउट कर दिया है तमाम मसलों को लेकर, जिसमें बिजली व्यवस्था भी है, खाद्यान्न व्यवस्था भी है, कानून व्यवस्था भी है। तो कई सारे मुद्दों के साथ विपक्ष पूरी तरह सरकार पर हमलावर है। ये तस्वीरें आप सदन की देख सकते हैं। BJP के विधायक जो बिजली को लेकर सरकार को घेर रहे हैं। आपको याद होगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जिस तरह से हाथरस के नगला फतेला गांव का जिक्र किया था, तो उसके बाद इस मसले को जोर शोर से उठाया जा रहा है। तो वही BSP के जो विधायक हैं उन्हें मार्शल ने कुछ इस तरह से दूसरी तस्वीर जो आपके सामने है सदन से बाहर निकाला है और ये भी कानून व्यवस्था का मसला उठा रहे थे, तो वहीं BJP ने खुद ही सदन से वॉकआउट कर दिया है। तो ये नारे आप देख सकते हैं कि किस तरह के बैनर्स के संग पहुंचे थे ये विधायक।
जंगल राज है, माफियाओं का पूरा उत्साह बढ़ाने का काम समाजवादी पार्टी की सरकार कर रही है। हाईवे पर दुर्घटनाएं हो रही हैं, बलात्कार की घटनाएं हो रही हैं, दरोगा और पुलिस के अधिकारी मारे जा रहे हैं। समाजवादी पार्टी जमीनों पर कब्जा कर रही है और इस बात को हमारे भारतीय जनता पार्टी के विधायक उपेंद्र तिवारी जनता से जुड़े मुद्दे उठा रहे थे, उनको मारा गया, पीटा गया। पहली बार यहां से हमारी आवाज को दबाने के लिए सदन से निकाल दिया। हम तो इसलिए ये सपा और बसपा दोनों मिले हुए हैं, जनता को धोखा देने का काम कर रहे हैं।
इतिहास में पहली बार सत्तारूढ़ समाजवादी पार्टी की सरकार के इशारे पर माननीय अध्यक्ष जी ने सारे लोकतांत्रिक मूल्यों की हत्या कर दी है। जो महिलाओं के साथ 77,000 से अधिक रेप की घटनाएं और 1700 से अधिक गैंग रेप की घटनाएं उन पर चर्चा करना चाहते थे और अपराधियों पर अंकुश लगाने के लिए विपक्ष पूरी तरह से अपनी बात कहना चाहता था। लेकिन मेरे साथियों, विपक्ष के बात करने से पहले ही सरकार के इशारे पर विधानसभा अध्यक्ष ने सारे विधायकों को वेल से निकाल दिया, यहां तक कर कि घसीट घसीट करके उन्हें बाहर फेंका गया है। ये लोकतंत्र की हत्या है।
तो देखा आपने कितने गुस्से में है, कितने नाराज हैं। उनका कहना है कि जिस तरह जबरदस्ती BSP के विधायकों को सदन से बाहर निकाला गया है। ये लोकतंत्र की हत्या के समान है। सरकार अपने खिलाफ आरोपों को सुनना नहीं चाहती, कोई कार्रवाई करना नहीं चाहती है, इसलिए लोकतंत्र में यहाँ आवाज दबाई जा रही है। और ये BJP के विधायक हैं जो यहाँ पर प्रदर्शन कर रहे हैं। देखिए, बिजली का मसला है, इसके अलावा यहाँ पर खाद्यान्न का मसला है, कानून व्यवस्था तो खैर सर्वोपरि है ही। इन तमाम मसलों को लेकर सरकार को घेरा जा रहा है। और ये तस्वीरें हैं उस वक्त की जब BSP के विधायकों को मार्शल ने जबरदस्ती सदन से बाहर निकाला, जबकि BJP के विधायकों ने खुद ही सदन से वॉकआउट कर दिया है। तो कल से शुरू हुआ है मानसून का ये सत्र, आज दूसरा दिन है। हंगामे के आसार पूरे पूरे हैं। वैसे भी सत्र कोई भी विपक्ष पूरी तरह से हमलावर रहता है, लेकिन खास तौर पर जब चुनावी मौसम नजदीक हो तो सरकार को घेरने के लिए और भी ज्यादा तीर यहाँ पर तेज हो जाते हैं और भी ज्यादा तीखे हो जाते हैं यहाँ पर वार। तो यही हो रहा है, सदन में हंगामा देखने को मिल रहा है। अभिषेक सिंह हमारे संवाददाता हमारे साथ जुड़ेंगे लखनऊ से, तो हम उनका रुख करेंगे। तो इससे पहले तस्वीरें आप देख रहे हैं, तो लगातार सुबह से निगाहें बनाए हुए हैं अभिषेक, जो अंदर की कवरेज देख रहे हैं और उसके अलावा बाहर आके हमारे दर्शकों तक जानकारी पहुंचा रहे हैं। तो अभिषेक, क्या कुछ हुआ है अब तक आज दूसरे दिन की कार्रवाई में?
जी हाँ, बिल्कुल। आज दूसरे दिन की कार्रवाई Monsoon session की शुरू हुई जोरदार हंगामों के साथ और सीधे तौर पर कहा जाए तो भारतीय जनता पार्टी, बसपा और कांग्रेस कहीं से भी विरोध में पीछे नहीं रही।
जी।
हालांकि बजट सत्र जो कार्रवाई है सदन की, जिस तरह सूचीगत कार्रवाई थी वैसी कार्रवाई लगातार जारी है, लेकिन भारी तादाद में भारतीय जनता पार्टी के विधायक, बसपा के विधायक और कांग्रेस के विधायक बाहर पोर्टिको में बैठे हुए हैं और लगातार जो नारेबाजी है और जो बैनर पोस्टर हैं वो दिखा रहे हैं। जैसा कि पहले से ही अनुमानित था कि इस तरह का विरोध देखने को मिल सकता है, क्योंकि सत्र की शुरुआत से पहले ही ये बातें बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंसिंग करके या अपने बयान जारी करके सभी राजनीतिक दलों ने साफ किए थे कि लगातार इस बीच हुई घटनाओं को सदन में उठाने की जरूरत है और जो वो उठाएंगे भी। हालांकि ये भी एक बड़ी बात है, अगर राजनीतिक समीकरणों की बात की जाए, सियासत की बात की जाए, तो आखिरी बजट होने के नाते, आखिरी अनुपूरक बजट होने के नाते ये भी सारे राजनीतिक दलों को अंदाजा है कि समाजवादी पार्टी हर तरह से इससे लोक लुभावनी जो योजनाएं हैं उसके जरिए या जिस तरह के जो कार्य प्रयोजन जिस तरह से भी किए जाने हैं उसके जरिए जनता को एक मैसेज देने की कोशिश की जाएगी इस अनुपूरक बजट के जरिए।
जी।
तो सीधे तौर पर उस बजट में खलल डालना या सदन की कार्रवाई में विरोध किस तरह करना है, ये रणनीतिगत है पूरी तरह। यही वजह है कि आज सदन की कार्रवाई शुरू होते ही भारतीय जनता पार्टी के विधायकों ने जिस तरह हंगामा करना शुरू किया, उसके बाद भाजपा के विधायकों के साथ कुछ ही देर में बसपा के विधायक भी वेल से बाहर निकलते हुए नजर आए। कुछ मार्शल्स ने भी उन्हें बाहर किया, कांग्रेस ने भी अपने विरोध के सुर तेज किए और उनके भी कुछ विधायकों को मार्शल्स ने बाहर निकाला है।
जी
अभी भी फिलहाल जो जानकारी है कि लगातार अभी भी सदन के ठीक बाहर जो पोडियम है वहां पर सभी विधायक अलग अलग दलों के बैठे हुए हैं, लगातार नारेबाजी कर रहे हैं समाजवादी पार्टी सरकार के विरोध में।
जी, चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका अभिषेक जानकारी के लिए। तो ये तस्वीरें विरोध प्रदर्शन विधायकों का लगातार सरकार की नीतियों के खिलाफ। तो एक और घटना जो आज चर्चा का विषय बन गई, विधानसभा में एक मुलाकात हुई। मुलाकात ही शिवपाल यादव और मुख्तार अंसारी की। बाहुबली मुख्तार अंसारी ने शिवपाल यादव के कमरे में जाकर मुलाकात की। हालांकि जब पूछा गया तो उन्होंने कहा कि सड़क के मामले में शिवपाल से मुलाकात की है। और जब उनसे पूछा गया कि क्या कौमी एकता दल का एक बार फिर से यहां पर विलय हो सकता है समाजवादी पार्टी के साथ, तो इस पर बाहुबली मुख्तार ने चुप्पी साध ली। लेकिन जिस तरह की अभी चर्चाएं पिछले दिनों शुरू हुई हैं और मुलायम सिंह यादव ने यहाँ पर शिवपाल यादव की तारीफ की है और एक बैठक बाकायदा हुई थी मुख्यमंत्री के साथ शिवपाल यादव की और ये कहा गया कि दोनों के संबंध अच्छे, खुले मन से इस बात को कहा गया। तो फिर ये कयास लगने शुरू हो गए हैं कि एक बार फिर से कौमी एकता दल के समाजवादी पार्टी में विलय को लेकर चर्चाएं शुरू हो चुकी हैं और आज जो मुलाकात हुई उसको भी इसी विलय से जोड़कर देखा गया। लेकिन जब सवाल सीधे सीधे पूछा गया मुख्तार अंसारी से तो उन्होंने कोई भी जवाब नहीं दिया।
से आ रहे हैं यार, सड़क के लिए गए थे। सुनिए, यहीं रहिएगा, यहीं सूत रहे।
विलय को लेकर कोई बात हुई?
सड़क के लिए हाउस से आ रहे हैं यार, सड़क के लिए गए थे। सुनिए, यहीं रहिएगा, यहीं सूत रहे।
विलय को लेकर कोई बात हुई?
सड़क के लिए हाउस से आ रहे हैं यार, सड़क के लिए गए थे। सुनिए, यहीं रहिएगा, यहीं सूत रहे।
विलय को लेकर कोई बात हुई?